नमस्कार दोस्तों, मैं Amit Vashist एक बार फिर आपके सामने हूँ। आज झारखंड में इंडी गठबंधन जीता है तो maharashtra में bjp से संबंधित यानी एनडीए जीत चुका है और इस समय देश में चारों तरफ कहीं खुशी कहीं गम का माहौल बना हुआ है। पंजाब में आम आदमी पार्टी तीन सीटें जीत करके बहुत खुश है, तो उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने सात सीटें जीत ली, इसलिए खुश है। और बंग-, पश्चिम बंगाल में टीएमसी जीत गई, इसलिए खुश हैं। लेकिन आप अपने से संबंधित अगर कोई बात देखेंगे, अपना फायदा जनता देखेगी, तो किस गठबंधन से, किस राजनीतिक पार्टी के आने से आपसे संबंधित मुद्दों पे बात हो रही है। पर्यावरण का बुरा हाल है, पूरा उत्तर भारत धूल भरी आंधियों से भरा पड़ा है, आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, आपके बच्चे घरों से बाहर नहीं निकल रहे हैं, दिल्ली में छुट्टियाँ करनी पड़ी हैं। अब पिछले दस सालों से जो सरकार दिल्ली में बैठी है, उन्होंने क्या किया इस मुसीबत से निजात दिलवाने के लिए दिल्ली के लोगों को? उसके बाद से पंजाब, himachal, Haryana, यहाँ की सरकारें क्या काम कर रही हैं? himachal में तो पेड़ काटे जा रहे हैं धल-, धड़ल्ले से। मुख्यमंत्री बोलते हैं कि पेड़ काटेंगे हमें रेवेन्यू आता है। himachal में देखिए आप हैरान हो जाएँगे, धूल सबसे बड़ा कारक है इस प्रदूषण का, और वो धूल धुआँ भी है पंजाब से कहीं और से, जहाँ भी पंजाब, अ, पराली जलाई जाती है। लेकिन भाई साहब धूल, और क्या धूल भरी आंधी आती है himachal में या पंजाब में? ना, हमारे यहाँ स्टोन क्रशर बहुत है, और स्टोन क्रशरों की धूल धूल नहीं कही कही जाती। कभी सुना आपने सुप्रीम कोर्ट के किसी जज ने यह बयान दिया हो या कोई वर्डिक्ट दिया हो या कोई फैसला दिया हो कि जब प्रदूषण बढ़ जाए उत्तर भारत में तो जितने भी स्टोन क्रशर हैं इनके ऊपर पाबंदी लग जाए, बंद कर दिए जाएँगे? नहीं, क्यों? आप ये देखिए कितनी बड़ी ये गैंग है, ये कितना बड़ा वर्चस्व लिए हुए ये गैंग है कि इनके बारे में बोलने से जज भी डरते हैं। और वो सच है कि जितना भी प्रदूषण हो रहा है उसमें सबसे खतरनाक है स्टोन क्रशरों की धूल। ये धूल जब अंदर जम जाए फेफड़ों में, आपके फेफड़े हो या आपके बच्चे के फेफड़े, बाहर नहीं आती। डॉक्टरों से पूछ लीजिएगा अगर ये मेरी बात गलत हो तो।
लेकिन आप लोग जो झंडा उठा के घूम रहे हैं आज, कोई bjp का, कोई congress का, कोई आम आदमी पार्टी का, कोई टीएमसी का, कोई किसी का, कोई किसी का, आपसे संबंधित किसी भी rajneetik dal को चिंता नहीं है। उनको चिंता थी तो अपनी थी, इसलिए उन्होंने अलग-अलग बातें कही। आप उनको वोट डाल करके आ गए। अब आपसे संबंधित काम करने के लिए उनके पास समय नहीं होगा। यही सबसे बड़ा दुखद पहलू है भारत का। जब चुनाव आते हैं तो ज्यादातर लोग अपने लिए उनके बच्चों से संबंधित मुद्दों पे बात नहीं कर पाते हैं। वो ऐसा माहौल क्रिएट कर देते हैं ये सारे मीडिया हाउसेज मिलकर के, और नेता तो खैर वो तो होते ही इसी काम के लिए हैं, और ऐसा चारों तरफ ऐसी हवा क्रिएट हो जाएगी, आप अपने बारे में ही नहीं सोच सकते, और यहीं पे सारी दिक्कत आ जाती है। आपको बताऊं, राजस्थान की सरकार ने स्टोन क्रशर चलाने पे पाबंदी लगाई हुई है और रिसेंटली उन्होंने कार्रवाई भी करी है। जिन स्टोन क्रशर्स ने सरकार के आदेश नहीं माने हैं उनके विरुद्ध सख्त कार्रवाई करी गई है, क्योंकि धूल उड़ रही है, पर्यावरण बहुत खराब है। himachal हो या पंजाब हो या हरियाणा हो, यहां पे किस सरकार ने ये दम रखा, किस सरकार ने ये ऑर्डर पास करे कि भाई साहब स्टोन क्रशर्स बंद कर दो, इनकी धूल बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा रही है। सुप्रीम कोर्ट को चाहे हाई कोर्ट, इनको तो छोड़ दो ना, ये तो बेचारे जज वैसे ही, इनको पता है कि कहां पे हमें रिस्क लेना और कहां नहीं लेना है। लेकिन सरकारें तो चुनी जाती हैं ना, ये तो जनता से डायरेक्टली रिलेटेड हैं। और जनता, आप लोग, आपसे संबंधित किसी मुद्दे के ऊपर ये लोग बात नहीं करते, चाहे कांग्रेसी हो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो।